आशा की किरेंड लेके आए हैं और मैं धन्यवाद ग्यापित करता हूं जो ये आयोजेक समीती है मैं आपका भी धन्यवाद करता हूं कि आप लोगों ने उतने दुरुष छेत्र से आकर के यहां देरादून में जिस तरीके से अपने इस कल्चर को प्रमोट करने का काम किया ह उसके लिए आप बढ़ाई के पात्रे समस्त कल्चर एक्टिविटी जो टीम है मैं बाद यह अंत्रवालों को मैं जो कल्चर एक्टिविटी कर रहे थे उन लोगों का भी स्वागत करता हूं कि उन्होंने अपनी प्रतिवा को अभी तक भी जो हमारी संस्कृति उसको जीव और आपका बावर जोंसर आपका हिर्दे कि गहराई से अविननन करता है और जो आप कहेंगे वही उस चेत्र से हो गये मैं आपको विश्वास दिलाता हूं क्यूंकि आज पुरे भारत वर्ष के लिए और आज हमारे लिए भी मानिय मुख्यमंत्री जी के नेतुत्तों में चाहिए चाहिए राजस्तान हो चाहिए मध्या प्रदेश हो और पर्चंड भावमत की सरकार भारतिय जंता पार्टी की बनी उसके लिए भी आप बधाई के पात्र मानिय मुख्यमंत्री जी और आने वाले समय में मैं विश्वास दिलाता हूं इस उत्राखंड से भी एक ज यह कतन भी सभी साबित होगा ऐसा मैं विश्वास मानता हूं और मैं चाहता हूं कि यह जो कारिकरम है यह जो मेला है जो हमारी संस्कृती को डेबलब करने के लिए एक जीवित रखने के लिए कुछना कुछ संसादनों के आउशक्ता होती है उसके लिए मैं आप से निवद भूद भूद धन्यवाद स्वागत रवी नंदन जैन जै बारत जै उत्राकंड धन्यवाद मान्यव विदायक जी और आपने सही बात कहीं है कि यह सईयोग वंस हम लोगों को कुछ आर्टिक सायता इस कारेकरम को कराने के दिम मिलती रहेगी तो हम इस कारेकरम को और आप आएं और अपना आशिर वचन हम सभी के मध्य रखें धाकर धामी जिन्दावाण भारत माता की भारत माता की महसू महराज की मासू महराज की चाल्दा महराज की चाल्दा महराज की ठोड़ा नृत्यों सांस्कृतिक महुत्सों के इस सुब आउसर पर हमारे मुरूला चेत्र के लोगपिर्य विधायक भाई दुर्गेश्वर लाल जी बलाग परमुक काल सी श्री मठोर सिंग चोहां जी मीडिया प्रभारी भारती जनता पार्टी भाई नवीन ठाकुर जी अध्यक्ष जौनसार भावर पुराणिक सांस्कृतिक लोगमंच श्री जी जुला मंतरी और साल थियुक्राम के संचालक भाई नरेश चोहां जी मीता सिंग जी प्रसाथ लेगी अ नरेश चोहां जी हमारे आज जिंको यहां पर मेरे हातों संब्मानित क्या गया है इमान्चल से आए उए हमारे बहुत ही परशे है प्रसित्टिंग ग अयक श्री म पुंदन सिंग चौहान जी संस्तापक जौनसार भावर पॉड़ानिक सांस्कृतिक लोग कलावन इंजिनियर नरेश चौहान और इस कालिक्रम में पधारे हमारे सभी सभी बड़े मुझुरूर्व सभी उपस्तित मेरी माताएं बहनें और बड़ी संख्या में यहां पर पधारे सभी मेरे युवा नौजवान साथियों उपस्तित पत्रकार मित्रों एवं चायकार बंदों और आज इस ठोड़ा एवं सांस्कृतिक महत्ताव में अपनी प्रस्तुती अपनी सांदार प्रस्त देने वादे हैं हमारे सभी कलाकार भाईयों युव बहनों मैं सबसे पहले तो ठोड़ा युव नरत्य महत्तों के इस बहुत ही सांदार आयो जनके लिए मैं आप सभी को अपनी ओर से बहुत बढ़ाई देता हूं बहुत सुबकामनाई देता हूं आपका विनन्दन करता ह भाईयों बहनों देव भूमी उत्राखन हमारी पूरी दुनिया के अंदर यह अध्यात्म और संस्कृति की केंद्र के रूप में योग की आध्यात्मिक राजधानी के रूप में पूरे विश्यों के अंदर इसको माननता है वहीं साहित्यम संस्कृति और कला की भूमी के लूप मेरी इसका अपना एक विशिष्ट इस्तान के वल यहीं नहीं पूरी दुनिया के अंदर इस करम में आज जौन सार भावर पौराणिक सांस्कृतिक लोक कला मंचयों सामाजिक संस्ता के इस सांधार महौर्शूंग मैं भी जब यहां पहुंचा आप सब के इस कार भाई भेहनों को देखकर और अपने नौजवान हुआ भाईयों के उत्सा को देखकर मैं भी अभीवूत हूं कि सांधार कारिक्रम में मुझे सामिल होने का स्वाग के प्राप्त हुआ है मुझे बताया गया है कि यह संस्ता यह लोग संकृति के सरख्षण में उसके संबर्दन में उसके विस्तार में और परचार परसाव के द्वारा लगातार किया जाता रहा है अपनी लोक कलाओं पर अधरी हमारे दृतियों लोगीत और पारंपरी बाध्धीयंत्र है और बेज बुसा पराधरी कि यह करिक्रम करना इस संस्ता का मुख्यों देश से आज के समय में जब तेजी से जहां ग्यान आगे बढ़ा है टेकनलोजी आगे बढ़ी है ऐसे समय के साथ-साथ जो हमारी और आड़िक बेस्पूसा है बात देइंतर हैं जो आज कहीं ने कहीं और कुछ पहले की तुनला में धीरे धीरे कम हो रहे हैं धीरे धीरे समाप्ती के और जा रहे थे इस संस्ताने ऐसे जो हमारे पौरानिक बात द्यांतर हैं हमारी लोग कलाए हैं हमारी विरासत है उसको बचाने के लिए इन विदाओं को और हमारे कलाकारों को एक मंच प्रदान किया है कि मैं इसके लिए संस्ता को बहुत अपनी तरफ से बढ़ाई देता हूं इसके साथ ही कि पौराणिक संस्कृत पर आधारी जो हमारे यह दल है जिसमें मुख्य निरत्य ठोल सागर केदार बाक्षा विरुड़ी हारूल तलवार जुड़ा निरत्य गुड़िया रासो मैता जौनसारी नाटी ठोला धनुस्तीर करवान निरत्यादी जो आप अभी आप सब के सामने यहां पर हमारे सारे कलाकारूने फिर प्रदशन उनका दरसाता है कि यह संस्ता और हमारे यह नई पीडी के लोत अपनी जो स्नुच्णिपर्टि थी उसको बढ़ाने के लिए उसको आगे लाने के लिए और पीडी छिख tees यह यह दिसरी पीडी नहीं क्योंत्य हमारी नई पीड़ी को जिस प्रकार से इसको लगातार एक पीड़ी से दुसरी पूड़ी में ले जाने का काम हो रहा है ये संस्ता पूरी सजक्ता के साथ इस पर काम कर रही है मुझे प्रसंता है कि यहां जो समारो है यह हमारी जो संस्कृति बुलुपत हो रही है विरासत को और संस्कृति को कहीं न कहीं बहुत सरक्सर परान इसके माध्यम से हो रहा है और हमारी जो नई पीड़ी है वह अभी इन सबी कामों को आगे वढ़ाने का काम करें इसको हम परिशे का काम कर रहें और रास्ठ और संस्कृति को प्रतर्च्स रूप से जानने का इसार प्रक्रादาร करने वालभी है हमारी जॉर आगे आने नी पीडि है उनकी सार्जी को समस्ता है उसको और मजबूत करने का काम करें आख एक आप सबसे हैना चाहता हूं कि हाज जो हमारे उत्राखंटी जो जोंसार की संस्कृति है गड़वाल की संस्कृति है कुमाओ की संस्कृति है चाहे हमारे आज जंजाती चेत्रों की संस्कृति है आज वो पूरी दुनिया के अंदर जा रहे हैं मैं अभी पिछले दिनों जब इगलेंड गया था मैं आपको बताओं क वहां पर हमारे पूरे उत्राखंड की मिस्रित संस्कृति जिस प्रकार से वहां पर एक इस्तान पर एकत्र होके उन्होंने उस संस्कृति के अनेकों हमारे संस्कृति करिक्रम आयुजित किये थे मुझे ऐसा लगी दी रहा था कि मैं एक लेंड में हूँ मुझे लग रहा था UK कहते हैं ने United Kingdom और हमारे उत्राखंड को भी UK कहते हैं तो मुझे लगा कि मैं वहाँ UK में नहीं हूँ बल्कि अपने UK में हूँ इस प्रकार से हमारी संस्कृति पूरी दुनिया के अंदर आज जा रही है ऐसी संस्कृति का अजजुनों के मात्यम से हमारे जो कलाकार है उनको भी एक मंच मिलता है और उनको भी आगे बढ़ने का उसर मिलता है उनको भी कही ने कही हम एक प्रोज़ाइद करने का काम करते हैं उनका प्रोज़ान करते हैं वह बहुत सक्ति होती है और मैं देख रहा हूं जोंसार भावर के लोगों ने जिस प्रकार से प्रतेक वर्स जो भी वह आयुजन करते हैं और आज के आयुजन में जिस प्रकार से आ पुरा विश्वास प्रकार से संगठन के रूप में सभी आप लोग आज के संस्कृति को जोsentफ चेत्र को आंगे अबके लानिक अनिक ये करम नित्य बना रहना चाहिए वाईयो वेनों आदरी प्रदानमंत्री मोदी जी के नितों तुमें और उनके मारदसन में केंद्र सरकार के सहयोग से आज उत्राखंड राज बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है आज हर चेत्र में उत्राखंड भी हिंदुस्तान के का पर्यास इस बूल मंत्र को देवांद कर हम सबको आगे बढ़ना है हमें अपने देश को विश्व गुरू के पद्र है कि आरूड करना है ओर इसके लिए अपने-पने च्छित्रों के अपने-पने इस्तान पर जिसके पास जो जिम्मेदारी है उस जिम्मेदारी का निर् हम को पुरह ही मांदारी के साहथ पूरह परीशनम के साहथ करना है तो निश्चित रूप से जैसे हम सब जानते हैं भारत की जो 玩 बन गई है और आने वाले समय में वह तीसरे नमबर की अर्थव्योस्ता बन गई है और आने वाले समय में हो तीसरे दो बनाने काम ने संगल दिया है